दक्षणी लेबनान से सटा उत्री इसराइल हिजगुला के हमलों की आग में जल रहा है। लगातार एक दूसरे पर हमले कर रहे हैं। दरसल इस बार हिजगुला ने कैला बैरिक्स में बने इसराइल के एर और मिसाइल डिफेंस सिस्टम पर ताबर तोड तरीके से बंबारी की है। साथ ही जारिद बैरिक्स के पास अबुदाजा हिल और तालेत अलकरंतीना में इसराइली सैने की कठा हो रहे थे जिन पर हिजगुला ने मौका पाते ही हमला कर दिया। हिजगुला का कहना है कि उसने कबजेवाले कफार चौबा में भी रोईशत अलाम में IDF पर रॉकेट प्रोपेल्ड हत्यारों से हमला किया है। हिजगुला का ये भी कहना है कि उसने अलमर्ज में भी गोला बारूद बरसाया है। सबसे बड़ी बात ये है कि इन हमलों से पहले हिजगुला ने इसराइल की गोलन ब्रिगेट के हेड़कौर्टर्स पर एक बहुत बड़ा ड्रोन अटेक किया था। हिजगुला शारगा बैरेक्स की इजोग 621 यूनिट में बने गोलानी ब्रिगेट्स के हेड़कौर्टर पर हुआ था। यहां पर हिजगुला ने कामी केज ड्रोन्स का एक जथा फायर कर दिया था जो सीधे अपने टार्गेट पर जाकर गिरा था। इस हमले को लेकर हिजगुला का कहना है कि यह अटेक एक दम सटीक रहा है और इस अटेक में IDF को भारी नुकसान भी हुआ है। वहीं दूसरी तरफ इस हमले के अलावा रोईसत अलाम साइट पर हिजगुला ने इसराइल के बक्तर बंद वहनों पर गाइड़ेड मिसाइले भीदा गी है। हिजगुला के मुताबिक ये मिसाइले सीधे IDF के वहनों पर जागिरी जिसमें चालक दल या तो मारा गया या फिर घायल हुआ है। हिजगुला ने इस हमले को लेकर एक बयान भी जारी किया है जिसमें उसने कहा कि पहले तो उसने कबजे वाले शीबा फार्म्स में IDF पर निगरानी रखी और जैसे ही इसराइली सेना की गाड़ियां हमले वाली जगा पर पहुँची तो उनके ओपर अटेक कर दिया गया। वहीं इसराइली सेना ने भी माना है कि पश्चमी अलजलील में हुए ड्रोन हमले में उसके छे जवान घायल हुए हैं। इसराइली मीडिया के मुताबिक इस घटना में कम से कम 19 लोग घायल हुए हैं और इन में से एक व्यक्ती गंभीर रूप से घायल हुआ है। फेल होकर नीचे गिरी थी जिससे ये इलाका प्रभावित हुआ है। वह हिजगुला के कई ड्रोन नहारिया और आर्मी बेस में जाकर फटे हैं जिन से भारी नुकसान हुआ है। कि अकला करा नुकसान हुआ है। अप थां क्या हुआ झाल झाल